हेलो फ्रेंड्स, मैं जानकी निषाद एडवोकेट आज बताऊंगा Kya Umrkaid ki saja मिलने पर कैदी को कितने साल की सज़ा होती है। कुछ लोग कहते हैं आजीवन कारावास, कुछ लोग कहते हैं चौदह साल, कुछ लोग कहते हैं बीस साल। एक्चुअली में कितने वर्ष की सज़ा होती है अगर किसी को आजीवन कारावास की सज़ा दी गई है, उम्र कैद की सज़ा दी गई है। तो आज हम जानेंगे कि आईपीसी का कानून क्या कहता है। तो दोस्तों वीडियो बहुत ही छोटी है लेकिन बहुत ही यूनिक जानकारी होने वाली है, तो वीडियो के साथ लास्ट तक बने रहें। जो लोग चैनल पर नए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। दोस्तों life imprisonment यानी आजीवन कारावास देश में अपराधी को आईपीसी के तहत सज़ा सुनाई जाती है। वहीं कई बार कोर्ट की ओर से सुनाई गई सज़ा को लेकर लोगों के बीच में कन्फ्यूजन की स्थिति बनी रहती है। कुछ दिनों पहले सांप से कटवा कर हत्या करने के जुर्म में एक शख्स को केरल की कोल्लम सेशन कोर्ट ने दोहरी उम्र कैद की सज़ा सुनाई थी। अब लोगों के मन में यह सवाल आ रहा है कि उम्र कैद की सज़ा में दोहरी उम्र कैद क्या है। वहीं कई बार ऐसा भी देखने को मिलता है कि उम्र कैद की सज़ा होने के बाद भी अपराधी चौदह साल या बीस साल में ही जेल से छूट जाता है। इसमें भी कानून है। तो आइए जानते हैं, आपके सारे सवालों का जवाब देने की कोशिश करेंगे। दोस्तों आजीवन कारावास की सज़ा पाने वाले व्यक्ति को चौदह साल या बीस साल सज़ा काटने के बाद रिहा कर दिया जाता है। आपको बता दें कि इसके पीछे की वजह कुछ और ही है। दरअसल राज्य सरकारों के पास कुछ मापदंडों के आधार पर किसी भी व्यक्ति की सज़ा को कम करने की पूरी पूरी शक्ति होती है, यानी कि राज्य सरकार चाहे तो सज़ा को कम कर सकती है। यही कारण है कि अक्सर हम सुनते हैं कि आजीवन कारावास सज़ा काट रहे व्यक्ति को चौदह साल या बीस साल में ही रिहा कर दिया जाता है। दरअसल दोस्तों भारतीय दंड संहिता आईपीसी की धारा पचपन और सत्तावन में सरकारों को सज़ा कम करने का अधिकार दिया गया है, यानी पचपन और सत्तावन आईपीसी में बताया गया है कि आजीवन कारावास को चौदह साल या बीस साल में ही कन्वर्ट किया जा सकता है। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही, मिलेगी अगली वीडियो में। तब तक के लिए आप अगर नए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें।